नमश्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सटी हलिचल मैं हूँ आपके साथ अशुक चोपड़ा पंजाब की भगवन सिमान के नित्तत्व में बनी आम आदमी पालिटी की सरकार द्वारा परदेश वास्तियों को उची सवास्त सिवाएं उपलब्द करवाने के उदेशी से 271 डोक्टरों की भरती की है तो वहीं परदेश भर में आम आदमी क्लीनिक भी खोले जा रहे हैं ताकि लोगों को उनके घरों के निक्टी सवास्त सिवाएं मिल सके इसी कड़ी में स्थानिय विजाय के पंजाब के सिख्या मंतरी हर्जो सिंग बैस के प्रयासों से विधान सवाक्षेतर शिरी अनन्द पुर साहिब में पांच नए आम आदमी क्लीनिक खोले जा रहे हैं पहले सुने नंगल के महला राई नगर में खुलने वाले आम आदमी क्लीनिक की तैयारियों में जुटे रजजित निशावत ने क्या कहा इस मौके पर कशेतर वासी कहर सिंग ने प्रदेश सरकार द्वारा आम आदमी के लिए खोले जाने का सवागत करते हुए कहा कि इस से लोगों को सवस्र सिवाए के लिए इधर उधर नहीं भटकना पड़ेगा क्या कहा कहर सिंग ने आप भी सुने जो भी पिजाब सरकार एक महला कलीन का खो रही है बहुत वदिया पराला है इस तो वदिया पराला नहीं हो साथा पहले भी सोदे क्रीब कलीन का महला खुड़ियां गई हैं जेड़ा के लोकान बद तो बद उथे दौईयां में रही हैं लोक इस चीज दा बड़ा गुड़गान कर रहे हैं दो देन पहले थे अपने केबिनन मांतरी सर्दार खर्योर सिंग बैंजी आएसी के लिने दिया जो उन्हां ने उत्थे भी महला कलीन के बारे गाल किती के असी महला कलीन का खुड़ा रहे हैं उत्थे कुछ बच्चा ने उन्हों करियां भी देनियां एक पिंजाब सरकार दा बहुत ही बदिया उपराला है जी ये तो बदिया उपराला कोई हो और नहीं हो सकता हर एक महले दे बिच हर एक पेंड दे बिच अश्ता ये चांदे जीना नो एक चीज़ा नहीं पाचनियां हो दियां बाकी इह तो बदिया पराला कोई नहीं हो साथा एक आम ग्रीब जंता आम बंदे लें बोट बदिया पंजाब सरकार दा पराला है नशीं सरकार दे बहुत-बहुत तनववाद्दनी है उदहर आम आदमी पालिटी के करमचारियों अत्वा डक्टरों की भर्पिया की जा रही है तो कहीं अस्थाई करमचारियों को र्यगुलर किया जा रहा है। जबकि इस सरकार से पहले जिस भी पालिटी की सरकार बनी तो बह चार बर्च अराम करते से जबकि आंतिम बर्च में सिलानियाश और उद्भाटन किया करते थी लेकिन इस सरकार ने रिवाज बदला है उन्होंने कहा कि विदानसवा खेतर शिरी अननपुर सहे में पांच नए आम आदमी के लिए न खुलने जा रहे हैं और ये सब सानिय बधायक एबम सिख्या मंत्री पंजाब हर्जो सिंग बैज के प्रयासों से ही संबब हो रहा है क्या कहा इस बारे में और जान करिजेते ड़क्टर संजीब गोतम ने आप भी सुने सब्सक्राइब किते सी जिमें बिजली दा वाइदा सी एजूकेशन दा सी महला के लिए निगदा इस स्टेप बाई स्टेप एक नाल जड़े अनिम्प्लाइमेंट लोग ने जड़े कच्छे सी उनने पक्के करन दाते तूसी देख देओं रोज डाक्टरां दियां टीचर अधर डिपार्टमेंट लेक्ट्री सारे पसे परतियां बराबर क्या लियां यह जड़े होना सी साथी सरकार काम कर रहे हैं बाकी सरकारा जो जो जान बाई समय छे मिन देओं उदो नीम पत्थर रख देसी कम नहीं कर देसी तूसी देख दो एक साल देविच बहुत बड़ सेहता और दोईया फ्री सारी टेस्ट जिनने भी हुंदे मैकसिमम और सारे फ्री हुंदे ने बड़ी रहात मिल लिए हैं चार महला के लिए निक साथ यहाल के दिविच होर नहीं आ रहे हैं सेड़ी हल्ट जल के लिए नंगल से करेंचो पड़ा की रिपोर्ट अजोली मार्किट में खुल गई है चश्मों की नई दुकार बशिष्ट ऑप्टिकल यहां आपको मिलेंगे हर तरह के ब्रेंड़ेड चश्मे वो भी बजार से काफी कम दापर नजर के चश्मे लगवाने बालों की नजर पहले अति आधुनिक मशीनों से निशुलक जाच करने के उपराथ आटोमेटिक मशीनों से त्यार चश्मा चंद मिंटों में ही उपलब करवाया जाता है तो एक बार सीवा का मोका अवश्य दे हमारा पता नोट करें बशिष्ट ऑप्टिकल नंगल संतोषगर मुख्य मार्ग निक्ट गोल्डन पैलस अजोली मोट जिला उन्ना हमारा फोन नमबर निन्यानमे एक सो पचपन चुरासी एक सो नबे